नमस्कार, Apka Akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। मैं बैठा था वीडियो बनाने के लिए किसी और विषय पर, टीवी बंद करने जा रहा था, तब तक खबर आ गई। खबर आई कि महाराष्ट्र के अगले मुख्यमंत्री EknathShinde होंगे, शिवसेना के EknathShinde होंगे, शिवसैनिक EknathShinde होंगे। मैंने अपने जर्नलिस्टिक करियर में बहुत से चौंकाने वाले फैसले देखे और सुने हैं, लेकिन भाई ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह, इन लोगों का कोई जवाब नहीं है। इनकी माया अपरंपार है। ये क्या फैसला लेंगे, कब लेंगे, कैसे लेंगे, किसी को कानों कान खबर नहीं होती है। मुझे नहीं लगता कि देवेंद्र फडणवीस को भी कल तक पता था, आज ज़रूर पता होगा। कल तक उनको भी पता रहा होगा कि ये ये होने जा रहा है, या हो सकता है पता हो, कहना मुश्किल है। लेकिन एक बात आप समझिए कि ये लोग फैसले, जैसे शतरंज में होता है ना, जो अच्छा खिलाड़ी होता है, अंतर्राष्ट्रीय जो खिलाड़ी है, चैंपियन है, वो अपने विरोधी से दो तीन चाल आगे की चाल सोच के रखते हैं। ये तो ऐसे लोग हैं कि जो शह और मात का जो है आठ दस चाल पहले ही सोच के रखते हैं, और ऐसा लगता है सामने वाले को कि इनका खेल में ध्यान ही नहीं है, तब तक शह और मात दोनों हो जाती है। EknathShinde को मुख्यमंत्री महाराष्ट्र का बनाना, इसकी कल्पना न SharadPawar ने की होगी, न UddhavThackeray ने की होगी, न सोनिया गांधी ने, राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा की तो बात छोड़ दीजिए, उनकी उनकी बात कांग्रेस, जो महाराष्ट्र में कांग्रेस के नेता हैं, उनमें से किसी को भी सपने में भी ऐसा नहीं आया होगा। तैयारी क्या थी विपक्ष की, SharadPawar, कांग्रेस पार्टी और ख़ास तौर से UddhavThackeray. वो जो उन्होंने Facebook लाइव पर भावुक भाषण दिया कि मैं बाला साहब का बेटा, मेरे साथ धोखा हुआ, शिवसैनिक को हटा दिया, तो UddhavThackeray तो शिवसैनिक थे नहीं, EknathShinde तो सही मायने में शिवसैनिक है। कायदे से देखें तो पहली बार कोई शिवसैनिक बन रहा है मुख्यमंत्री, और EknathShinde को मुख्यमंत्री बनाने का फैसला मुझे अब लग रहा है कि इससे बड़ा महाराष्ट्र की राजनीति के लिए इससे बड़ा मास्टर स्ट्रोक नहीं हो सकता। वो इसलिए कह रहा हूँ, आमतौर पर मैं इस मास्टर स्ट्रोक शब्द का इस्तेमाल नहीं करता, इतना घिस चुका है, लेकिन इसके अलावा कोई मुझे समझ में नहीं आ रहा है किस शब्द से इसको परिभाषित करूँ, किस तरह से इसको बताऊं कि ये, ये कितना बड़ा कदम है। और ये इसका असर केवल महाराष्ट्र तक नहीं रहने वाला है, इसका असर पूरे देश की राजनीति पर पड़ेगा। इस एक स्ट्रोक से देश की एक रीजनल पार्टी को बीजेपी ने ख़त्म कर दिया। शिवसेना, जो UddhavThackeray सोच रहे होंगे कि सिंपैथी मिलेगी, बाला साहब की विरासत मेरे साथ, लिगेसी है मेरे साथ, बाला साहब का बेटा हूँ, शिवसेना को जो है वो सत्ता से बाहर कर दिया, शिवसैनिकों का अपमान किया, धोखा दिया इन लोगों ने, विश्वासघाती हैं, ये सब सिंपैथी कार्ड खेलने के लिए, विक्टिम कार्ड खेलने की तैयारी कर रहे थे वो। तब तक पता चला बीजेपी ने ये सारे कार्ड ध्वस्त कर दिए। अब उनके लिए पार्टी पर कब्जा, अभी तक मैं कह रहा था कि क्या शिंदे कब्जा कर पाएंगे, क्या UddhavThackeray अपनी पार्टी बचा पाएंगे, अब मैं कह रहा हूं कि बीजेपी ने तय कर लिया है कि बच के नहीं जाने देना है। शिवसेना किसी भी हाल में UddhavThackeray के पास नहीं रहने देना। जितनी गाली उन्होंने पिछले साढ़े सात साल में दी है बीजेपी को, उस सब का एक एक करके बदला लिया जा रहा है, समझिए। और कोई, कोई उनके, उनके साथ कोई दुर्व्यवहार करके नहीं, उनको राजनीति के खेल में मात देकर। और अब ये तो बात रही शिवसेना की, UddhavThackeray की। UddhavThackeray के लिए राजनीति का रास्ता आगे का एक बंद समझिए। राजनीति में किसी की ऑबिचुरी नहीं लिखनी चाहिए राजनीतिक रूप से, लेकिन इतना मानकर चलिए कि UddhavThackeray के लिए अब आगे की राजनीति लगभग असंभव है। शिवसेना तो उनके हाथ से गई, तो ठाकरे परिवार के हाथ से शिवसेना जा चुकी है, मानिए आप। उसकी औपचारिक घोषणा होनी है। जैसे मैं कह रहा था कई दिन से, पिछले एक हफ्ते से, ये सरकार जा चुकी है, इसकी औपचारिक घोषणा होना बाकी है, वैसे ही आज कह रहा हूँ कि शिवसेना ठाकरे परिवार के हाथ से जा चुकी है। EknathShinde को मुख्यमंत्री बनाकर बीजेपी ने कई दाव खेले हैं। पहला तो शिकार हुए UddhavThackeray, दूसरी शिकार हुई उनकी शिवसेना, ठाकरे की शिवसेना, तीसरा शिकार काका, जो अपने को चाणक्य कहलवाना पसंद करते हैं, SharadPawar। मराठा प्राइड, मराठा राजनीति, मराठाओं के सबसे बड़े नेता, एक मिनट में ध्वस्त कर दिया। EknathShinde के जरिए मराठा समुदाय में संदेश दे दिया कि देखो तुम्हारे समुदाय से मुख्यमंत्री बना दिया, ए, एक युवा मराठा को मुख्यमंत्री बना दिया। तो जो सन ऑफ द सॉइल की राजनीति होती है, धरती पुत्र की राजनीति होती है, उसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने लागू कर दिया है। शिवसेना का जो भी आधार है, अब वो बीजेपी के साथ मिलकर वो कई गुना बढ़ेगा।
और क्या संदेश दिया है पूरे देश की राजनीति के लिए? पूरे देश की राजनीति में इस बात की चर्चा पिछले दस दिनों से हो रही थी कि पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई सरकार गिर रही है हिंदुत्व के मुद्दे पर, कोई सरकार से बाहर आया है नेता हिंदुत्व के मुद्दे पर। तो हिंदुत्व के मुद्दे को और मजबूती मिले, इसके लिए कहा यह कि जिसने पहली बार ये कदम उठाया उसी को मुख्यमंत्री बनाएंगे। जो हिंदुत्व का झंडा लेकर महाराष्ट्र विकास आघाड़ी की सरकार से निकला उसी को मुख्यमंत्री बनाएंगे, उसका हकदार वही है। इस सारे फैसले में बीजेपी ने अपनी पार्टी का हित, अपनी पार्टी के नेता देवेंद्र फडणवीस का हित, व्यक्तिगत राजनीतिक करियर नहीं देखा। मुझे नहीं लगता कि देवेंद्र फडणवीस का कोई उनके उनके राजनीतिक करियर पर विशेष असर पड़ने वाला है। जो लोग मान रहे थे, मैं भी मान रहा था कि देवेंद्र फडणवीस जो है मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं, लेकिन उनके लिए कुछ अच्छा सोचकर पार्टी ने रखा होगा, इसमें मुझे जरा भी शंका नहीं है। तो उनका करियर, राजनीतिक करियर आगे बढ़ने ही वाला है। हो सकता है ये पद नहीं मिला, इससे बड़ा कुछ मिलने वाला हो, इससे बेहतर कुछ मिलने वाला हो, जो जो उनकी राष्ट्रीय राजनीति की महत्वाकांक्षा को भी पूरा करने वाला हो। तो इसलिए जो है पार्टी के बारे में ज़्यादा नहीं सोचा, सोचा भी और नहीं भी सोचा। सोचा ये कि एक त्याग करने से, एक सेक्रीफाइस करने से इसका लॉन्ग रन में बहुत बड़ा फ़ायदा है। महाराष्ट्र की पूरी राजनीति को बदल दिया है इस एक कदम ने। तो UddhavThackeray गए, UddhavThackeray की शिवसेना गई, हिंदुत्व का मुद्दा और मजबूत हुआ। जिसने हिंदुत्व का मुद्दा उठाया, सरकार छोड़ी उसके लिए, उसको सबसे बड़ा पद जो वो शायद सोच भी नहीं रहा था, और कहा भी EknathShinde ने कि मैं इसकी अपेक्षा नहीं कर रहा था, तो वो दे दिया। SharadPawar को उनकी जगह दिखा दी। और आप देखिए कि ये लोग कैसे सोचते हैं, प्लानिंग इनकी देखिए। आज ये घोषणा हुई है और कल ही भारत सरकार ने लगभग ढाई हज़ार करोड़ का बजट सैंक्शन किया है। किस लिए? जो कोऑपरेटिव्स हैं, उन, उनके जो, जो छोटे, छोटी इकाइयां हैं, उनको ऑनलाइन करने का। बैंकों की तरह से, जिस तरह से बैंकों में सब कुछ ऑनलाइन होता है, उस तरह से कोऑपरेटिव का पूरा सिस्टम, पूरा उसका तंत्र ऑनलाइन होने जा रहा है। तो झूठ की, फर्जी कर्ज देने की, फर्जी किसान क्रेडिट कार्ड बनाने की, इस तरह के तमाम जो घपले थे जिन पर एनसीपी और SharadPawar दशकों से फल फूल रहे थे, उसका रास्ता बंद कर दिया। तो पहले वहाँ से इंतज़ाम किया कोऑपरेटिव्स का। सबसे बड़ा उनका जो अर्थ का स्रोत है वो कोऑपरेटिव्स है।
तो वहाँ वहाँ जो है इंतज़ाम किया। पहले पहले उससे पहले कई कई बदलाव कर चुके हैं, उसके बारे में बता चुका हूँ, रिपीट नहीं करूँगा। और ये ये बदलाव और अब जो है EknathShinde को मुख्यमंत्री बनाना। तो EknathShinde अब महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री हो गए। एक शिवसैनिक महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री हो गया है। तो ये जो सपने की बात कर रहे थे बाला साहब के, तो बाल ठाकरे की पूरी legacy, political legacy EknathShinde ले गए। अब राष्ट्रीय राजनीति के लिए दूसरा सबक क्या है? मैंने पहला तो कहा हिंदुत्व, दूसरा सबक है रीजनल पार्टीज़ के लिए कि अब अगर अपनी आइडियोलॉजी छोड़ोगे, सत्ता के लिए अपनी विचारधारा छोड़कर समझौता करोगे, तो हश्र वही होगा जो UddhavThackeray का हुआ है। UddhavThackeray का जाना भारतीय राजनीति में मेरा मानना है कि एक बड़ा इन्फ्लेक्शन पॉइंट है, एक बड़ा प्रस्थान बिंदु है। यहाँ से पूरे देश की राजनीति में बड़ा बदलाव आना। अब इंतज़ार करना होगा SharadPawar को, रात को नींद नहीं आएगी कि उनकी पार्टी से EknathShinde कौन बनेगा, और वो बनने के लिए तैयार है, उसकी भी बात करेंगे, लेकिन आज नहीं। सोचना होगा नीतीश कुमार को कि उनकी पार्टी से EknathShinde बनने को कौन तैयार है। जितनी रीजनल पार्टीज़ हैं, वो चाहे अखिलेश यादव हो, मायावती हो, ये या, या फिर लालू प्रसाद यादव हो, आरजेडी हो, इन सबको सोचना पड़ेगा कि उनकी पार्टी से भी कोई EknathShinde निकल सकता है। विचारधारा से सत्ता के लिए समझौता किया तो हश्र ये होगा कि न खुदा ही मिलेगा न विसाले सनम, न इधर के रहोगे न उधर के रहोगे। तो रीजनल पार्टीज की राजनीति में रीजनल पार्टीज के अस्तित्व को लेकर एक बड़ा बदलाव होने जा रहा है। बीजेपी अभी तक ज़्यादातर ऐसी जगहों पर जीतती रही है जहां उसका सीधा मुकाबला कांग्रेस से हो। अब उसने रीजनल पार्टीज़ को हराकर जीतना शुरू किया है। कहा जा रहा था कि बीजेपी जब भी रीजनल पार्टी से सा-, सामना होता है तो हार जाती है। उत्तर प्रदेश में दो-दो बार करके दिखा दिया। इसी तरह से त्रिपुरा में और इसी तरह से असम में भी कहता हूँ कि असम में जो है कांग्रेस की हालत एक रीजनल पार्टी की ही हो गई थी। इसी तरह से हरियाणा में, और आप नाम लेते जाइए, लगातार बीजेपी रीजनल पार्टीज़ के ऊपर भारी भारी पड़ रही है। तेलंगाना अगला राज्य होगा, याद रखिए, वहाँ नवंबर दिसंबर 2023 में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं और तेलंगाना में इस बार बीजेपी अगर आ जाए सत्ता में तो कोई आश्चर्य नहीं होगा। जो त्रिपुरा में हुआ था वो रिपीट हो सकता है तेलंगाना में, होगा कि नहीं मुझे नहीं मालूम, लेकिन इतना मैं कह सकता हूँ कि उसकी संभावना से इनकार नहीं कर सकते।
तो अब कांग्रेस के बाद, कांग्रेस मुक्त भारत के बाद लगता है मोदी और अमित शाह का अगला निशाना है रीजनल पार्टीज से मुक्त भारत का। रीजनल पार्टीज के लिए ये ये जो परिपाटी उन्होंने बना ली थी, ये तरीका बना लिया था कि सबसे बड़ी विचारधारा सत्ता है, जहां सत्ता मिले वहीं विचारधारा है, और जो सत्ता दिलाए उससे अच्छी कोई विचारधारा नहीं है। मोदी और अमित शाह कह रहे हैं कि ये गलतफहमी है आपकी, अब तक आपने कर लिया, अब इस सोच विचार के दिन जाने वाले हैं। UddhavThackeray से मिल लीजिए अगर आपको कोई शंका हो तो, पूछ लीजिए उनका क्या हाल है। तो UddhavThackeray ने 2019 में जनादेश को धोखा देकर, जनादेश से विश्वासघात करके, बीजेपी से विश्वासघात किया अलग बात, छोटी बात, जनादेश से विश्वासघात किया ये बड़ी बात थी। और उसके बाद उन्होंने जो किया, सिर्फ ढाई साल में उसका खामियाजा उनको भुगतना पड़ रहा है कि सत्ता गई, मुख्यमंत्री पद गया और अब पार्टी जा रही है। EknathShinde अब असली शिवसेना होने जा रहे हैं, आप देखते रहिए, बहुत जल्दी ही वो चुनाव आयोग भी जाएंगे। एक बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली है, अब कैबिनेट का एक्सपेंशन मुझे लगता है कि 2-3 जुलाई के बाद होगा, जब बीजेपी की नेशनल एग्जीक्यूटिव जो हो रही है हैदराबाद में, उसके बाद। लेकिन अब भी कह रहा हूँ, मुझे अब भी जैसे लग रहा है कि विश्वास नहीं हो रहा है। ये सोचने के स्तर पर, केवल विचार के स्तर पर तो सोचा जा सकता था कि अगर ऐसा बीजेपी करे तो फ़ायदेमंद होगा, इसके ये ये फ़ायदे होंगे, लेकिन कर देगी बीजेपी, सत्ता का इतना बड़ा मोह छोड़ देगी, अपना मुख्यमंत्री बनाने का ऐसा अवसर छोड़ देगी, इसकी कल्पना मुझे तो नहीं थी। बाकी जिसको रही हो रही हो, मैं इस बात की कल्पना नहीं करता था कि बीजेपी इस तरह का कदम उठा सकती है। लेकिन हम आप जो सोचें वही मोदी और शाह कर दें तो फिर वो क्या, इनकी माया का कोई पार नहीं है, इनको समझना बहुत कठिन है। अभी लोग द्रौपदी मुर्मू के राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनने के झटके से उबरे भी नहीं थे कि ये नया झटका उससे और ज़्यादा तेज़ झटका दिया। अब पता नहीं और कौन सा झटका आने वाला है, तो इंतज़ार कीजिए, वो तो हो जाएगा तभी हमको आपको भी पता चलेगा। तो तब तक इंतज़ार करते हैं, देखते हैं कि अगला कदम क्या होता है। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।